अस्सलाम वालेकुम and very warm welcome to my channel। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमने जो file ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं m-file को, उसको हम open करना चाहते हैं तो कैसे open कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि ऑलरेडी आपने m-file को कैसे क्रिएट करना है, सेव करना है और रन करना है। आज उसी को जो लास्ट टाइम मैं कर चुकी हूँ सेव, उसी को हम open करने जा रहे हैं। और अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो मिस कर दी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, आप देख सकते हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आप लोगों के सामने MATLAB का इंटरफेस मौजूद है और इसके जो ऊपर आपके पास बार आ रही है उसमें हमारे पास open का ऑप्शन है। आप यहाँ open पे जाएंगे तो आपके पास कुछ रीसेंट file शो हो रही होंगी। इन रीसेंट file ये आपके पास वो file होती हैं जो रिसेंटली आपने जिन पे काम किया होता है या सेव की होती है या open की होती है, वो आ रही होती हैं। तो यहाँ पर Q1 हमने लास्ट टाइम पे क्रिएट की थी तो वो आपके पास यहाँ पर मौजूद है। आप चाहें तो यहाँ से open कर सकते हैं, डायरेक्टली क्लिक करेंगे तो open हो जाएंगी। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप open पे क्लिक करें और open पे जाएं, जो आप इसके लिए कंट्रोल O भी यूज़ कर सकते हो, Control+O short command है इसकी। उसके बाद आपने जहाँ पर वो रखी है आप उसको open कर लें। हमने डेस्कटॉप पे रखी थी, डेस्कटॉप पे जाएंगे तो इस तरह से आपके पास जो है वो open हो जाए, शो हो जाएगी। तो आप यहाँ से क्लिक करके भी उसको open कर सकते हैं, वो open हो जाएगी। उसके बाद अगर आप रन करना चाहते हैं तो आप एडिटर में जाएं और उसको रन करें तो वो आपके पास दोबारा से रन हो जाएगी। सो आज के लिए इतना ही था। Thank you very much for watching। Next video में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगी कि टाइप्स क्या होती हैं हमारे पास m-file की और उनमें डिफरेंस क्या होता है, उनको डिस्कस करेंगे। So thank you very much for watching। Don't forget to subscribe my channel। Take care of yourselves and Allah हाफिज़।